नमस्कार, NEXT9NEWS देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। मुंगेर सांसद राजीव रंजन उर्फ ललन सिंह ने एक बड़ा बयान दिया। दरअसल आपको बता दें कि lalan singh ने कहा, बिहार की राजनीति सही दिशा शुद्ध हवा में चल रही है। विकास पुरुष मुख्यमंत्री के नेतृत्व में बिहार तेजी से काम कर रहा है और करता रहेगा। सांसद शनिवार को पूर्व सांसद ब्रह्मानंद मंडल के निधन पर शोक व्यक्त करते हुए नजर आए और परिवार वालों को सांत्वना देने भी पहुंचे। जानकारी दे दें कि इससे पहले lalan singh ने देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ मुलाकात भी की, जिसके बाद माना जा रहा है कि मुख्यमंत्री संग मुलाकात के बाद lalan singh nitish kumar के साथ ही अब फ्लोर टेस्ट में अपना बहुमत देते हुए नजर आएंगे। दरअसल आपको बता दें कि lalan singh को लेकर इन दिनों राजनीति में कई तरह के कयास लगाए जा रहे थे। माना जा रहा था कि एनडीए में शामिल होने के बाद nitish kumar से lalan singh काफी ज्यादा नाराज हैं और ऐसे में वो अपना समर्थन आरजेडी को देते हुए नजर आ सकते हैं, क्योंकि देखा गया कि पिछले साल जिन हालातों में lalan singh ने पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया, वो तभी से लगातार lalan singh की बगावती तेवर देखे जा रहे थे और माना जा रहा था कि लोकसभा चुनाव से पहले lalan singh आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को खुले तौर पर समर्थन देते हुए नजर आ सकते हैं। ये भी दावे किए जा रहे थे कि jdu के बारह विधायक सीधे सीधे lalan singh के संपर्क में हैं और वे लालू प्रसाद यादव को अपना समर्थन देते हुए नजर आ सकते हैं। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संग lalan singh की मुलाकात ने यह साफ कर दिया है कि वे एनडीए के साथ ही रहेंगे। हालांकि बिहार की राजनीति में समीकरण बदलते देर नहीं लगता। ये वही nitish kumar है जो एक महीने पहले तक एनडीए के खिलाफ बयानबाजी करते हुए नजर आ रहे थे और इंडिया गठबंधन में मुख्य भूमिका निभाते हुए नजर आ रहे थे। लेकिन महज प्रधानमंत्री के उम्मीदवार के तौर पर इंडिया गठबंधन में जब nitish kumar का नाम फाइनल नहीं हुआ तो nitish kumar ने इंडिया अलायंस को छोड़ एनडीए में शामिल होने का फैसला लिया, जिसके बाद बिहार में बड़ा तख्ता पलट होता हुआ देखा गया। हालांकि आरजेडी लगातार दावा कर रही है कि फ्लोर टेस्ट में nitish kumar पूर्ण बहुमत नहीं दिखा पाएंगे। इंतजार रहेगा कि क्या बारह फरवरी तक lalan singh एनडीए के साथ ही रहते हैं या फिर बिहार की राजनीति में एक बार फिर से बड़ा खेला होते हुए बारह फरवरी को देखा जा सकता है। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए NEXT9NEWS के साथ।